क्लिक करो सब्सक्राइब बटन पे और प्रेस करो इस बेल आइकन पे ताके आप देख सेको वीडियो सबसे पहले हेलो गाइस विडियो में आपको एक नॉर्मल सी एक्सराइज दी जो कि फंक्शन क्रेट करना तो यूजर जो भी नंबर इंपूट करेगा वहां तक लिस्ट क्रेट होनी चाहिए और उसका क्यूब आउट्पूट में जो कि प्रेंट होना चाहिए तो आपने ट्राइग किया एक फंक्शन परेंटन हैं के अंदर एक पास कर देता हुं एक इसके करना आग तो next should बाद फिर मुझे फॉर लोग चलाना है जो फॉर फॉर आई इन ए तो मतलब तो एक लिष्ट है बाद में फिर ए में से जो भी element है वह आई में पास होएगे और आई में आई के साथ हम changes करेगे जो कि हम फॉर के हाए कोंशन करना तो यह मैंत हमारा क्यूब है तो यह हमारा Wells क्रेंट हो गया तो यह नाम का एक variable create करता हूं और input करा देता हूं यह मैंने अंटर नंबर user से पूछ लिया बाद में अब user enter कर देगा पर यह number form में तो आपको user कभी भी कुछ भी ची input कर रहा है आप user से कुछ भी input ले रहो वो string format में होती तो उसे integer में convert करना पड़ता है जो कि मैं हर वीडियो में बताता हूं तो इंटेजर में कैसे का नोट करना आप आगे पिछे दोनों साइट लगा देना और आगे लिग देना है आइंटी तो यह आपका इंटेजर में convert हो गया अब इसी को मुझे list में create करना है तो इसके बाद मैं एक new variable में बता तो इधर आपको लगाना है प्लस वन यह हमारा लग गया प्लस वन तो इसे में प्रिंट करके भी आपको दिखा देता हूं अब यह लिस्ट बाद में फिर नमबर यह मैंने क्यूब लिस्ट है और बाद में फिर में इधर अपने लिस्ट का नाम पास करा देता हूं जो कि लिस्ट नमबर यह मेरा लिस्ट का नाम है तो बस इतना सा करना है आपको output आ जाएगा तो इसे मैं save करता हूं और आपको run करके दिखाता हूं हं और टाप देढ़िखिए तो एंल्च नमबर तो मैं ँंटर स्वाक पास्च्ज करता हूं पर देखसे हैं पनारट में बॉल गया टो इदर मैं री इंच लिखता हूं और इसको मैं पैनलियों लगाता हूं तो आप देखसे है तो अब आपसे आप में करता हूं और रन तो बस इतना था इसका सल्विजन तो जिसको जिसका सॉल्फ हो गया तो बहुत अच्छी बात जिसका नई सॉल्फ हो तो इसने ट्राइक किया रहेगा और यह देख के प्रैक्टिस करेगा तो समझ में आ जाएगा तो इस वीडियो में बस इतना और बीची देखें हम सुलकिा निक हो थो बसकी बहुत बैसे सकलाम लिए जा रहा है तो आ है प्रट इस वीडिव मुच वाट वहज मीडिखी तदिलीओ सुल्फ है कर दी करेंगी बहुंछाम को श्रभश ना नहीं पिद नहें है तो त्यों झाय पडितर वक्ड दो झाल झाल